नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपकी दोस्त एबं होस्ट हर्शिता अगर आपने हमारे चैनल गो सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको अपनी हेल्थ और लाइश्ट्राइट सुधारने के बारे में जानकारी देते रहें और फाइटो नीट्रिन से उच है और साधी में कैलरी से निम्भ है अतर जो लोग वजन कम करना चाहते हैं या शाकाहारी अहार का पालन करना चाहते हैं उनके लिए यह बेस्ट अहार है पालब विटामिन A, विटामिन B2, C, E, K, iron, calcium, magnesium, manganese, phosphorus, zinc, selenium, copper, folate, protein और फाइवर का एक अच्छा सोर्स है इसके अलावा यह फ्लेविनोइट्स और कैरोटिनोइट्स से भी भरपूर है आप इस बहुमुखी भोजन का एक सलाथ, सूप, दलिया या खिचरी के रूप में खा कर आनन्द ले सकते हैं पालब के फाइदे पालब के फाइदे करेक्ट डिटॉक्सिफिकेशन प्रक्रिया में सहयता पालब के पत्तों का गहरा हरा रंग ये दर्शाता है कि उनमें क्लोरोफिल सम्मिलित है जो आपके यक्रित और कोलन में विशाक पदार्तों को निकालने में अत्याद मददगार होते हैं इसके अलाबा क्लोरोफिल में जिवानुरोधी और एंटी इंफ्लेमेटरी गुन भी मौजूद होते हैं डिटॉक्सिफिकेशन पक्रिया में अपने शरीर का समर्थन करने के लिए आप पालब की मदद से भिविन्न स्मूधी दलिया या खिच्री तयार कर सकते हैं पालब का उप्योग करें आयरन की कमी को पूरा स्पिनेट जूस पॉर्ट आयरन डिफिशन्सी पालब एक एक्सिलेंट फैट और कोलेस्ट्रोल फ्री आयरन का सोर्स है आयरन हीमोग्लोबिंग का एक मेहखकून सोर्स होता है जो पूरे शरीर में ऑक्सिजन सर्कूलेशन को सुनस्चित करता है इस आवश्यक पोशक तत्व की कमी ठकान का कारण बन सकती है और आपके नर्वस सिस्टम से लेकर आपके इम्यून सिस्टम तक सभी के कार्य को प्रभावित कर सकती है आइरन की कमी से एनिमिया जैसी बिमारी हो सकती है पालग के गुन रखे रिदय को स्वास्थ स्पीनेच और हेल्दी हार्ट ताजा हरा पालग एंटी ओक्सिडेंट गुनो विशेश रूप से विटामिन C और बीटा केरोटीन से भरभूर होता है जो रिदय स्वास्थे को बढ़ावा देता है एंटी ओक्सिडेंट कोलेस्टरॉल के हानिकारत ऑक्सिडेशन को रूपते हैं जो दिल और धमनियों के स्वास्थे के लिए खत्रा बन सकते हैं पालक में रिदय के लिए मेंगनीश्यक, पोटेशियम और फोलेट जैसे स्वास्थेवर्दत पोशक तद्व शामिल होते हैं पालक खाने के फाइदे करें कैंसर से लड़ने में मदद स्पिनेश प्रिवेंट्स कैंसर पालक खाने के लाप सूजन को कम करने के लिए स्पिनेश प्रिवेंट्स ब्लेवनेशन अच्छी मात्रा में उच गुनवत्ता बाले फ्लेवोनोईट्स और केरटीनोईट्स नीथ होने की वज़ा से पालक में उत्तम एंटी इंफ्लेमेटरी गुन पाये जाते हैं शोदकर्ताओं ने पालक में एक दर्जन से अधिक फ्लेविनोई एलिमेंट्स की पहचान की है जो एंटी गैंसर और एंटी इंफ्लेमेंटरी गुनों में संब्रित है पालक का जूस रखचाब को कम करने में फल्दायक spinach leaves for lowering blood pressure potassium उच होने और sodium कम होने के कारण पालक उच रखचाब को कम करने में अतियन सायक है इसके अलावा एंटी ओक्सिडेंट और पालक में पाये जाने वाले विशेश पेप्टाइड रखचाब को कम करने में बहुत फाइदेमन होते हैं पालक के उप्योग से लाए नेत्र स्वास्थे में सुधार spinach salad for ice पालक beta carotene, lutein carotenoid से भरपूर है जो आखों के स्वास्थे को बढ़ावा देती है और macular degeneration और motiabin जैसी आखों की बिमारियों से आखों की रखचा करती है पालक के उच्दे गुन करें मस्तिक्ष का सनरक्षन medicinal properties of spinach protective brain lutein, folate और beta carotene pack पालक का एक अधुत मस्तिक्ष भोजन है इन पोशक तत्वों की कमी dementia एक प्रकार के पागलपन का कारक है पालक में उपस्तित flavinoids, सक्तिशाली, anti oxygen के रूप में काम करते हैं जो मस्तिक्ष को free radical शती से बच्चे में उम्रुप से संभंधित गिरावट के प्रभाव को धीमा कर देते हैं पालक से neuro protection lab प्राप्त करने के लिए हर दिन पालक खाए पालक जुस के फाइदे हटियों के लिए spinach benefits for bones पालक विटामिन के का एक बहुत अच्छा source है जो bone matrix में calcium को बनाय रखने में मदद करता है और bone mineralization को बढ़ावा देता है यह osteocalcine के synthesis को बढ़ावा देता है जो हड़ी की ताकत और density को बनाय रखने के लिए आवश्यक है पालक के नुकसान पालक सबसे स्वादिश्ट सब्जियों में से एक है जो हम अपने अहर में एक मुख्य वोजन के रूप में शामिल कर सकते हैं यह ओशक तत्व से भरबूर है और कई स्वास्थे और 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 अश्टिय लाग प्रदान करते हैं लेकिन इसका अध्यादिक सेवन करना हमारे लिए खतरनाख हो सकता है क्योंकि स्वास्थे लाग होने के साथ साथ इसमें कुछ साइड इफेक्ट भी है पालक का अध्यादिक उप्योग आपके शरीर की मिनरल्स अब्सॉर्प्शन सम्ता को कम कर सकते हैं पालक आहर फाइवर का एक उत्तम सोर्स है जिसको यदि अत्रिक मात्रा में खाया जाए तो पेट में गैस का निर्मान, सूजन, दर्द और यहां तक की कव्स जैसे पेट सम्मंदी विकाल हो सकते हैं इसके अत्यादिक सेवन से दस्त होने की संभावना बहुत बढ़ जाती है पालक जादा खाने से किड्नी में स्टोन हो सकता है यदि आप बलड पतला करने वाली दवाईयों का सेवन कर रहे हैं तो पालक का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाथ जरूर ले जो किड अपने अहार में पालक को शामिल करने से पहले डर्ड और पेस्टिसाइड रेसिड्यूस को हटाने के लिए पत्तियों को अच्छी थरा से धोई ऐसे ही स्वास्ते से जुड़ी कुछ उप्यों की जानकारियों के इसे हमारे चानल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़र और किसी शारडिक समस्या यानि फिजिकल प्रॉब्लम्स के सॉलुशन के बारे में जानना हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं थैंक्स फॉर वाचिंग